आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ MasaProxy एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइज़ अगर आप भी जानना चाहते हो MasaProxy एप्लीकेशन क्या है और इस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइज़ सबसे पहले तो प्ले स्टोर के अंदर जाना है और MasaProxy एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। और डाउनलोड करने के बाद इसके बारे में और भी जानकारी चाहिए, इसकी डिटेल्स चाहिए तो अबाउट this app का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके इसकी पूरी जानकारी आप जो है ले सकते हैं। इसके अलावा इसके रिव्यूज़ रेटेड वगैरह आपको देखने हैं तो वो भी देख सकते हो, थ्री पॉइंट फोर स्टार मिले हुए, फाइव सिक्स नाइन इसकी रिव्यूज़ है, थ्री प्लस रेटेड है एंड वन मिलियन प्लस इसकी जो डाउनलोडिंग है। अब कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो हम अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद एग्री वाला ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद इस तरह से एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। तो सबसे पहले यहाँ पर हम सर्वर का ऑप्शन मिलेगा, हम इसके ऊपर क्लिक करके जो भी सर्वर आपको कनेक्ट करना है वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिए। बहुत सारे सर्वर है इसमें से, तो यहाँ पर हम फॉर एग्जांपल हम ये वाला सर्वर चूज़ करते हैं, हम यहाँ पर अलाउ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो है कनेक्टिंग स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, एक दो सेकंड आपको वेट करना है और कुछ ही सेकंड के अंदर सक्सेसफुली आपके फ़ोन से जो भी सर्वर आपने सेलेक्ट किया होगा वो यहाँ पर जो है सक्सेसफुली कनेक्टेड दिखाएगा। ठीक है, यहाँ पर ये कनेक्टेड दिखा रहा है, मतलब सक्सेसफुली ये कनेक्ट हो चुका है। सेटिंग वगैरह आपको यूज़ करनी है तो थ्री डॉट पे फोर डॉट पे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसकी सेटिंग आप देख पाएंगे। यूज़ करने के बाद अगर आप चाहते हो कि फिर से इसे डिसकनेक्ट करना तो किस तरह से करेंगे, तो जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर ये एक ही क्लिक के अंदर यहाँ से जो है ये डिसकनेक्ट हो जाएगा। चलिए मैं आपको दिखा भी देता हूँ, इसे क्लोज करके यहाँ पर ये जो है डिसकनेक्ट, ठीक है, सक्सेसफुली यहाँ से ये जो है डिसकनेक्ट हो चुका है। तो इस तरह से गाइज आप अपने फ़ोन में MasaProxy एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं।